23 जून को बिहार में विपक्षी एकता की बैठक होनी है। ऐसे में 17 दल के नेता राजधानी पटना पहुंचेंगे, जहां पर विपक्षी एकता बैठक में हिस्सा लेंगे। इससे पहले बिहार सरकार ने उन सभी 17 दल के नेताओं के स्वागत के लिए तैयारियां जो है वो पूरी कर ली है। देखिए, इस वक्त मैं बिहार सरकार राजकीय अतिथिशाला के सामने खड़ा हूं और ये तस्वीर आप राज्य गेस्ट हाउस की देख रहे हैं। जब जहां सबसे पहले तो आप ये तस्वीर देखिए, जहां पर गेस्ट के आने से पहले तैयारियां जो है वो पूरी चकाचक कर दी गई है। हम सबसे पहले सड़क से शुरुआत करते हैं। आप ये आ, सड़क देखिए किस तरीके से, ये जो सड़क है वो नया बनाया गया है। आ, पहले भी सड़क थी मगर उसके ऊपर पेस्टिंग की गई है सड़क की, और देखिए किस तरीके से जो पेंटिंग वेंटिंग का काम है वो भी पूरा हो गया है। उसके अलावा जो मेन गेट है उसकी भी पेंटिंग जो है वो कर दी गई है। मतलब गेस्ट हाउस को पूरी तरह सजा दिया गया है। आप गेस्ट हाउस के अंदर का नज़ारा देखेंगे तो जितनी भी आ, साइड की जो पाथवे है उसको भी पेंट किया गया है, गार्डन को साफ कर दिया गया है और जो दीवारें हैं उसको भी पेंट कर दिया गया है। मतलब गेस्ट के आने से पहले जो तैयारी है वो देखिए कि आप ये सड़क देख करके समझ सकते हैं कि किस तरह चकाचक कर दी गई है। आपको बता दें कि देश भर के अलग-अलग जब नेता वो सामने आएंगे और सबसे पहले ये तस्वीर देखिए जहां पर अंदर काम करने वाले जो लोग हैं वो लोग भी अंदर जा रहे हैं। आ, साफ सफाई देख सकते हैं किस तरीके से साइकिल पे कुदाल है, यानी कि अंदर साफ सफाई का जो काम है वो लगातार जारी है और तैयारी जो है वो मुकम्मल की जा रही है। आपको आ, बता दें कि जो जानकारी के मुताबिक जो खबरें सामने आई हैं कि गे, गेस्ट के आने से पहले जो अंदर की कमरे हैं और कमरे कमरों का भी मरम्मत कर दिया गया और कमरों में लगी जो पुरानी एसी थी उसको भी बदल दिया गया है। कमरे के अंदर पुरानी एसी को बदलकर नए एसी लगा दिए गए हैं। आपको बता दें क्योंकि अलग-अलग राज्यों के मुख्यमंत्री और फिर राहुल गांधी, मल्लिकार्जुन खड़गे, तमाम बड़े-बड़े नेता, अखिलेश यादव, Arvind Kejriwal सब जो है वो यहाँ पहुंचेंगे और यहाँ पहुंचने के बाद उनके ठहरने की व्यवस्था जो है वो की गई है। ममता बनर्जी भी 22 तारीख को ही आ जाएंगी, एक दिन पहले ही वो आ जाएंगी, जिनके लिए ठहरने की भी व्यवस्था की गई है। तो ये खबर निकलकर सामने आई है जानकारी के मुताबिक कि जो पुराने एसी थे उनको भी बदल दिया गया है, नए एसी लगा दिए गए हैं। उसके अलावा एक और जानकारी के मुताबिक जो खबर सामने आ रही है, उन सभी गेस्ट के खाने पीने की जो जिम्मेवारी है वो राजधानी पटना की सबसे top luxury hotel hotel Maurya को दी गई है और पूरे मौर्या होटल को स्टेट गेस्ट हाउस के अंदर ही शिफ्ट कर दिया गया है। ये जी हाँ, यानी कि मौर्या होटल से खाना नहीं आएगा, स्टेट गेस्ट हाउस के अंदर ही खाना जो है वो बनेगा और मौर्या होटल के जितने स्टाफ हैं वो स्टेट गेस्ट हाउस के अंदर ही रहेंगे और यहीं पे वो खाना बनाएंगे और सारे गेस्ट को खिलाएंगे। हाउस कीपर से लेकर तमाम जो कुक हैं वो इसी गेस्ट हाउस के अंदर रहेंगे और बताया जा रहा है कि उन स्टाफ के पास जो है वो मोबाइल फ़ोन नहीं होगा, उन्हें मोबाइल फ़ोन उस दौरान यूज नहीं करना होगा। और अच्छे अच्छे पकवान जो है, आपको बता दें कि बिहार के अलग अलग हिस्सों के जो नामी गामी व्यंजन हैं वो गेस्ट को खिलाए जाएंगे। तो ये तस्वीरें हम आपको राज्य गेस्ट हाउस से दिखा रहे थे, जहां पर तैयारियां जो है वो पूरी हो चुकी है और जो बची कुची तैयारी है उसे भी मुकम्मल किया जा रहा है। और कल से ही तमाम नेताओं के आने का सिलसिला जो है वो राजधानी पटना में शुरू हो जाएगा। अनिकेत कुमार, Bihar Tak, पटना।